हेलो एवरीबॉडी, अस्सलाम वालेकुम, welcome to STA kitchen. आज हम बनाने वाले हैं sire ka gosht. ये देखिए ये कितना अच्छा है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंचते रहेंगे। फर्स्ट हम sire ke gosht को उबाल लेंगे पानी में। इसको थोड़ी देर उबलने के लिए रखेंगे। ये अच्छी तरीके से उबल चुके हैं। अब हम इसको साइड में काट के रख लेंगे। मैंने गोश्त को साइड में काट के रखा है और जो पानी बचा है हम उसको बाद में यूज़ करेंगे। अब हम एक पैन में टू एंड हाफ स्पून तेल डाल के इसको गरम करेंगे। इसको थोड़ी देर गरम के लिए रखेंगे। तेल गरम हो चुका है। अब हम एक बड़ी कटी हुई प्याज ऐड करेंगे। इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। इसको हमें हल्का सा गोल्डन ब्राउन करना है। हम ज़्यादा भी नहीं करेंगे और थोड़ा भी नहीं। आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज होना स्टार्ट हो चुका है और थोड़ी ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसमें एक बड़ा स्पून अदरक लहसुन पेस्ट डालेंगे। इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और थोड़ी देर के लिए हम पकाएंगे जब तक इसका कच्चापन दूर ना हो जाए। अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे, नमक स्वाद अनुसार, हाफ स्पून गरम मसाला पाउडर। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। नमक डालने से अदरक लहसुन पेस्ट जल्दी से पक जाता है। आप देख सकते हैं ये अच्छे तरीके से पक चुका है। अब हम इसमें बॉइल्ड sire gosht डालेंगे। ये मैंने ऑलरेडी बॉईल करके रखा था, मैंने स्टार्टिंग में आपको बोला है। अब हम इसको मिक्स कर देंगे। अदरक लहसुन के पेस्ट में अच्छी तरीके से हम इसको मिक्स कर देंगे। अब हम एक स्पून लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हाफ स्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे। अब इसको मिक्स करेंगे। अब हम सुई की भाजी ऐड करेंगे। इसको भी अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। अब एक बड़ा कटा हुआ टमाटो ऐड करेंगे और इसको भी अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। अब हम जो स्टॉक रखा था अब हम उसको ऐड करेंगे। ये जो बॉईल किया हुआ था वही स्टॉक है। इसको मिक्स कर देंगे।
इसको अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद हम लिड को क्लोज़ करके at least five to six whistle के लिए लगा देंगे।
फाइव टू सिक्स विज़ल आ चुके हैं, अब हम इसको ओपन करेंगे। ये देखिए, ये कितना अच्छी तरीके से बना है। अब हम इसको हिला के सर्व कर देंगे एक बाउल में। मैं इसको बाउल में काट रही हूँ। ये देखिए, हमारा sire ka gosht रेडी है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।